नमस्कार दोस्तों टेक्नलोजी की इस इजी के इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में आपको बता हुआ कि LTE Band को कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं LTE Band सेलेक्ट करने से हमारी GEO 4G की स्पीड में बढ़ोतरी होगी इसके लिए हमें Play Store से LTE Engineering Mode एप को डाउनलोड करने पड़ेगी इस एप को इंस्टॉल करने के बाद उपन कर लेंगे मैंने पहले से इंस्टॉल कर रहे हैं इसलिए मैं इसे उपन कर लेता हूँ अब ओपन करने के बाद इस एक में 3 ऊप्षन आएंगे Android Settings, MTK Settings और Samsung Settings अब हमें हमारे मोबाइल में MTK Žिपसेट है असलिए हमें MTK Settings को सूच करना है यहाँ पर पहले ऊप्षन आएगा टेलिफोनिक उसमें हमेरा चार नममर का उप्षन मिलेगा आमें मैंड मोड इसपेक क्लिक करेंगे फिर हम देखें कि हमारे पास दूप्सन आती हैं सिम फैट और सिम मेंस न को सेलख्ट करता हूं यहां पर हमारे ओप्षन आजाएगा जीए सम मोड यह 2G का मोड है यह MTS मोड यह 3G का मोड है यह LTE मोड जो की 4G का मोड है हमें 2G और 3G मोड को चेंज नहीं करना है हमें शिरफ LTE मोड को चेंज करना है मैंने पहले से ही अपना LTE 40 मोड कर रखा है हम से हमें बहतर स्पीड मिलती है और LTE 4 और 5 से हमें इसलिए हमें सेलेक्टाइबद कर लेना है एल्टी फोर्टी बैंड से हमें लगभग जहां तक संभव हो 50 Mbps तक की स्पीड मिल सकती है इस लिए इस बैंड फोर्टी को सेलेक्ट करने वाद हमें इसे सेट कर देना है यह हमारा बैंड फोर्टी सेट हो गया हमें बेक जाकर फिर अपनी जियो की स्पीड को चेक कर लेना कि यह देखो आप हमारी स्पीड इंक्रीज हो गई है लगभग हमें 10-12 Mbps ते की स्पीड मिल रही थी जोगी अभी अभी स्पीड में सिर्फ 9 Mbps तक आगी है मेरी पहले स्पीड आ रही थी इसमें 4-5 Mbps अभी आ रही है 9 Mbps डाउनलोड स्पीड और अप्लोड स्पीड आ रही है 3.42 Mbps इस तरह से हमारे स्पीड में थोड़ा इजाफा हुआ है इस टीक से आप भी अपने ज धन्यवाद प्लीज सेर लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक्स